गुड मॉर्निंग, कैसे हो बेटा? चल रहा है आप लोगों का पढ़ाई है? हाँ, ये आज तुम लोगों को ये ORGANISMS AND POPULATIONS के बारे में बताएंगे। इस चैप्टर से नीट में एक या दो क्वेश्चन रहता है, लेकिन थोड़ा सा क्या है यहाँ पर कंट्रोवर्सी, जो न्यू सिलेबस जो सीबीएसई इस साल जो लाया था, तो इस चैप्टर से बहुत से टॉपिक को क्या किया था, एक्सक्लूड कर दिया। लेकिन एनएमसी जो आपका नेशनल मेडिकल काउंसिल है, जो आपका नीट कंडक्ट कराता है, वो कंफर्म नहीं किया है। तो हम जो है जहां से क्वेश्चन पूछा जाता है, खास करके तुम्हारा पॉपुलेशन, Population Growth मॉडल से और पॉपुलेशन इंटरैक्शन से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, तो वहां मैं हिट करूंगा। और जो सीबीएसई करिकुलम प्रोड्यूस किया है उसके अनुसार आपका organism and its environment, major abiotic factor, response to abiotic factor और एडेप्टेशन, सीबीएसई क्या किया है उसको एक्सक्लूड कर दिया है। पॉपुलेशन से आपका शुरू किया है, ठीक है। तो अगर आपको, क्योंकि एनएमसी तो कंफर्म किया नहीं है, तब क्या करोगे? तो अब यहां पे है कि अगर आपको वो ऑर्गन एंड इन्वायरमेंट्स, वो major abiotic factor, response to abiotic factor या एडेप्टेशन पढ़ना है, तो मैं ऑलरेडी टॉपिक वाइज हम वीडियो बना, बनाए हुए हैं और आपके यूट्यूब पर वो लोडेड है, तो आप उसको देख सकते हो। ये रिवीजन में और में हम आज आपका पॉपुलेशन से शुरू करेंगे। इसमें मेनली जो हम ज्यादा जो स्ट्रेस देंगे आपका, आपका Population Attributes, यहां से भी एक आध वो सवाल आता है Population Growth से, जो दो मॉडल आपको पढ़ना है। और पॉपुलेशन इंटरेक्शन में सबसे ज्यादा जो है आपका एग्जाम्पल से क्वेश्चन आता है, ठीक है। और उसके बाद आपको पीवाईक्यू है जो मोर और लेस जो मोस्ट इंपोर्टेंट जो आपका नीट में पीछे प्रीवियस ईयर में पूछा है, और कुछ क्वेश्चन हम अपने से खुद फ्रेमिंग करते हैं। तो 15 क्वेश्चन यहाँ पे आपको मैं बताऊंगा, और इस चैप्टर से एक या दो क्वेश्चन निश्चित ही रहता है, कभी-कभी तीन भी कर देता है, लेकिन दो तो रहता ही है, तो थोड़ा सा ध्यान से देखना। बोलो, किसी को कोई दिक्कत है? क्या बोल रहे हो? सब मुस्कुरा रहा है, हैं? कुछ बोल नहीं रहे हो? कुछ बोलना चाहिए ना आप लोगों को। हेलो हेलो हेलो, थोड़ा सा टेक्निकल प्रॉब्लम आ रहा है बेटा। हेलो हेलो, ठीक है। अब डिजिटल इंडिया में जियोगे तो थोड़ा सा तो आपको सोचना पड़ेगा ना, है क्या बोलो, शुरू करें तो थोड़ा सा हम आइडिया देते हैं। अगर पढ़े होगे आप सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, तो हम सेल से तो नहीं शुरू करेंगे, उस सेल से टिश्यू बनता है, टिश्यू से ऑर्गेन, ऑर्गेन सिस्टम, और फिर एक इंडिविजुअल। तो उसी इंडिविजुअल को क्या बोलते हो आप, ऑर्गेनिज्म। ये देखो, अब ये ऑरेंज देखो, ये सिंगल है, तो अब ये क्या करेगा, ग्रुपिंग करेगा सिमिलर टाइप। ध्यान से देखना पैटर्न क्या है। तो यहां पर क्या होगा, ये same type of organism grouping together to form the population. अब देखो इस पॉपुलेशन को आप स्पेसीज भी बोलते हो, तो कोई भी नेचर में, इकोसिस्टम में एक सिंगल स्पेसीज जो है ना एग्जिस्ट नहीं करता है। अब क्यों नहीं करता है? क्योंकि सिंगल स्पेसीज का जो रिक्वायरमेंट होता है, तो उस रिक्वायरमेंट के अनुसार वो क्या होता है, अदर लिविंग थिंग से, अदर स्पेसीज से इंटरैक्ट करता है, उसके बाद फिर वो एबायोटिक। अब देख लो ये पॉपुलेशन जो है फिर ग्रुपिंग करेगा, तो यहां पर क्या होगा, डिफरेंट पॉपुलेशन। अब ये जो पॉपुलेशन, जो डिफरेंट पॉपुलेशन ग्रुप्ड होता है, तो क्या होता है, उस दोनों के बीच में क्या रिक्वायरमेंट है, उस अनुसार से क्या होता है, वो ग्रुपिंग करता है। हर जगह, हर लोकेलिटी में जाओगे तो देखोगे वहां पर जो डिफरेंट पॉपुलेशन है तो उसका जो सिनेरियो है वो अलग-अलग तुमको मिलेगा, ठीक है। तो ये डिफरेंट पॉपुलेशन देख लो, ये ग्रुप करेगा, सॉरी बहुत प्रॉब्लम है बेटा, ध्यान से देखो। अब डिफरेंट पॉपुलेशन ग्रुप करके क्या बना देगा, देख लो, ये बायोटिक कम्युनिटी, ये जो बायोटिक कम्युनिटी देख रहे हो तो ये क्या है, डिफरेंट पॉपुलेशन का एक ग्रुपिंग बनाया है। अब ये बायोटिक कम्युनिटी देखो इंटरैक्ट किसके साथ करेगा, एबायोटिक।
फैक्टर। अब यहां पर देखो ये लिविंग और नो लिविंग, और यही मिलके क्या बना देगा, इकोसिस्टम। और ये इकोसिस्टम जो यहां पर जो बायोटिक कम्युनिटी है उसको क्या करता है, स्टेबल करता है, फंक्शनली उसको स्टेबल करता है, सस्टेन करता है। और यही इकोसिस्टम फिर देखो सेम टाइप ऑफ इकोसिस्टम एक एरिया में तो वो बायोम बना देता है। और यही डिफरेंट बायोम देख लो क्या हो जाएगा, बायोस्फीयर। तो ये ऑर्गेनाइजेशन है आपका। अब यहां पर तुमको पढ़ना है पॉपुलेशन के बारे में, तो यहां पर जो हम आपको बताएंगे तो सबसे पहले देख लो पॉपुलेशन क्या होता है, Population Attributes, Population Growth के बारे में पढ़ोगे, फिर Life History Variation पढ़ोगे और पॉपुलेशन इंटरएक्शन, और लास्ट में आपका एमसीक्यू है। अब देख लो पॉपुलेशन हमने क्या बोला कि similar type of the organism which have the ability to interbreed themselves। और जब कहते हो कि इंटरब्रीड अगर देमसेल्फ होता है, उसमें ये पोटेंशियल होता है टू इंटरब्रीड। इंटरब्रीड का मतलब क्या होता है, to give the birth of the child. तो अगर ये एबिलिटी है तो उसको स्पेसिस भी बोलते हो। तो एक स्पेसिस को आप पॉपुलेशन भी बोल सकते हो। कोई भी अगर आप सिटी में हो तो आप ये अगर ये बोलते हो कि इस सिटी का पॉपुलेशन बहुत बढ़ गया है, तो एक बायोलॉजी का जो स्टूडेंट होगा तो आपसे क्वेश्चन कर देगा किसका पॉपुलेशन भैया, आदमी का कि डॉग का कि रैट का कि पेड़ पौधा का, किसका पॉपुलेशन। तो पॉपुलेशन एक स्पेसिस होता है तुम्हारा, और स्पेसिस में भी क्या डिफिनेशन वही देते हो, similar type of the organism which have the ability to interbreed themselves, that is known as species. ठीक है, तो ये पॉपुलेशन। अब देख लो, अब यहां पर आता है, इसको कंपैरिजन किया गया है ऑर्गेनिज्म से। तो ये ऑर्गेनिज्म तो आपका सिंगल है, तो यहां पर कोई इसका कैरेक्टरिस्टिक तो ऐसा नहीं होगा पैरामीटर जिसके आधार पे आप ऑर्गेनिज्म, अगर एक एग्जांपल हम देते हैं, अब एक सिंगल इंडिविजुअल है तो इसका बर्थ डेथ हो सकता है, लेकिन बर्थ रेट या डेथ रेट तो निकाल नहीं सकते हो। ये रेट तो कब होगा, जब नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म होगा। जैसे नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म हो गया तब तो पॉपुलेशन हो गया। तो ये जो कैरेक्टरिस्टिक होता है इसी को कहा जाता है Population Attributes, जो ऑर्गेनिज्म में नहीं होता है। समझ रहे हो मेरी बात की नहीं? बोलो आगे बढ़े।
चल रे धीरे धीरे, आजा देख लो क्या कहता है, ध्यान से देखो। A population has certain attributes whereas an individual organism does not. क्या होता है पॉपुलेशन में कुछ Attributes का मतलब क्या होता है, कुछ कैरेक्टरिस्टिक, पैरामीटर। ये देखो सर्टेन एट्रीब्यूट्स जो इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म में यानी ऑर्गेनिज्म में नहीं होता है। क्या क्या होता है ध्यान से देखना, जिसे बर्थ रेट होगा और इनमें बर्थ रेट नहीं हो सकता है, डेथ रेट हो सकता है, सेक्स रेशियो हो सकता है, age pyramid या population density हो सकता है या पॉपुलेशन साइज। और इनमें तो एक ही है ना यार। सेक्स रेशियो उसका क्या होगा, अगर एक सिंगल इंडिविजुअल है तो या तो वो मेल होगा या तो वो फीमेल होगा। अब एक सिंगल इंडिविजुअल का डेथ रेट और बर्थ रेट क्या निकालोगे, पैदा मर गया, ठीक है। तो एक एक थोड़ा सा उस एट्रीब्यूट्स के बारे में जानो। अब देख लो बर्थ रेट क्या होता है, per capita birth per unit time. ध्यान से देखना, पर कैपिटा यहां पर। अब यहां पर पर कैपिटा का मतलब क्या हुआ, आप 1000 भी मान सकते हो, 100 भी मान सकते हो। तो ये जो पर कैपिटा जो बोलते हो, तो इनिशियल पॉपुलेशन कितना है, ओरिजिनल पॉपुलेशन, या उसी पॉपुलेशन को आप पॉपुलेशन साइज भी बोलते हो या population density भी बोलते हो। और जब भी पॉपुलेशन की बात आता है तो हमेशा याद रखना, एक डिफाइंड एरिया में जो whatever the number of the individual, तो उसको पॉपुलेशन साइज या population density बोला जाता है और उसको कैपिटल एन से रिप्रेजेंट किया जाता है। और ध्यान देना, ये जो हम बोल रहे हैं पर कैपिटा यानी 1000 पॉपुलेशन, तो ये ओरिजिनल पॉपुलेशन होता है, ठीक है। तो देख लो क्या कहता है पर कैपिटा, और बर्थ रेट को देखो स्मॉल बी से रिप्रेजेंट किया जाता है टाइम। और जो बर्थ होता है, माने सपोज करो 1 ईयर में कितना न्यू बेबीज आया, तो वो हो गया तुम्हारा क्या, बर्थ। तो उस बर्थ को नेटिलिटी कहा जाता है और उस कैपिटल बी से दिया। देखो क्या कहता है, total birth per population. Suppose करो, ध्यान से देखो, कोई पॉपुलेशन है, मान लो उसमें 100 पहले से था, आफ्टर टी टाइम देख लो, आफ्टर टी टाइम इसका पॉपुलेशन हो गया 120। तो वो जो टी टाइम में है, तो इनिशियल पॉपुलेशन 100 था, उस टी टाइम में कितना बढ़ा, 20। तो अगर इसका रेट निकालोगे तो that is known as birth rate हो जाएगा। तो सिंपल क्या हो जाएगा तुम्हारा, is equal to 100 by 120। ये देख लो, काटो 6, यानी ये जीरो पॉइंट में आवेगा। ये हो गया तुम्हारा बर्थ रेट हो गया आपका। समझ में आ रहा है मेरी बात? बर्थ, टोटल बर्थ जो बोलते हो तो उसको नेटिलिटी कहा जाता है और उसको कैपिटल बी से रिप्रेजेंट किया जाता है। और जब रेट वर्ड जोड़ते हो तो रेट का मतलब क्या हो गया, पर यूनिट टाइम। तो कितना में कितना ये निकालना होता है। अब यहां पर देखो एक एग्जाम्पल हम, हम, हमने दिया है, देख लो क्या कहता है, 20 offspring are born to a, ये अलग होगा, a population of 100 people in an year, what is the birth rate. अब देखो क्या होता है, मान लो इनिशियल जो ओरिजिनल पॉपुलेशन कितना था, 100 था। एक ईयर के बाद पॉपुलेशन देखो 20 बच्चा वहां पैदा हुआ तो टोटल पॉपुलेशन कितना हो गया, 120 हो गया। तो कहता है what is the birth rate. Imagine करो, सपोज करो यहां पर दिया हुआ देखो, लेट इन 2023 100 पीपल था, आफ्टर टी यानी 1 ईयर के बाद 2024 में क्या हो गया, 120। तो अब यहां पे कहता है कि देन बर्थ रेट क्या होगा, तो बर्थ रेट जो होता है तुम्हारा is equal to होता है नेटिलिटी बाय ओरिजिनल पॉपुलेशन। देखो पॉपुलेशन यहां पे जो हमने बताया था, तो ये थोड़ा सा देख लो, यहां पर क्या हो जाएगा, नेटिलिटी तो एक्चुअली 20 है ना, ये देखो नेटिलिटी तो तुम्हारा बर्थ कितना हुआ 20 है ना, टी टाइम के बाद हुआ, तो ये सिंपल हो जाता ये 20 बाई 100। तो यहां देख लो इसमें क्या हो जाएगा, ये 20 बाई 100 हो जाएगा। नेटिलिटी कितना है तुम्हारा 20, न्यू बॉर्न जो आया है, और ओरिजिनल पॉपुलेशन कितना था 100। अब इसको काट दो, क्या हो जाएगा देख लो, पॉइंट टू के करीब में आवेगा। ये बर्थ रेट रेशियो हो गया, काटो ना, ये जीरो से टू तो ये पांच तो वन पॉइंट फाइव, तो क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट टू, ये इसका तुम्हारा बर्थ रेट हो गया। इस पे सवाल बेटा आता है, जल्दी बोलो समझ में आया कि नहीं आया? बहुत तरीके से सवाल पूछ सकता है। क्या बोले? नहीं नहीं, पॉपुलेशन माने इंटरब्रीडिंग देमसेल्फ, तो यहां पर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो गया तुम्हारा, माने सिमिलर। तो ऐसा नहीं है ये group of individual they produce asexual, that is also population. जैसे तुम्हारा बैक्टीरिया के केस में, बैक्टीरिया एक सिंगल बैक्टीरिया को तो आप देख नहीं ना सकते हो, माइक्रोस्कोप से भी नहीं देख सकते हो, तो क्या होता है उसका कॉलोनी काउंट किया जाता है, वहां तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, तो that is also a population. वो जो बैक्टीरियल प्लेट जो होता है, कल्चर जो करते हो, तो उसमें कॉलोनी, तब उसका पॉपुलेशन साइज पता चलता है, ठीक है। तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का भी पॉपुलेशन होगा बेटा। आगे बढ़े, ये समझ में आया बर्थ रेट, कोई दिक्कत बोलो। अब आ जाओ देख लो डेथ रेट, सेम उसी तरीके से होता है। डेथ रेट को स्मॉल डी से रिप्रेजेंट करते हो, ये भी वही होता है, per capita death per unit time. और या ये तुम्हारा डी is equal to क्या हो जाएगा, मोर्टेलिटी, मोर्टेलिटी माने डेथ कितना, total death by original population. Same तरीके से होगा। मान लो कहता है कि कोई पॉपुलेशन है उसमें हंड्रेड इंडिविजुअल है, वन ईयर के बाद वो एट्टी हो जाता है, इसका मतलब क्या हुआ, बीस मरा, तो टोटल डेथ कितना हुआ ट्वेंटी, तो ट्वेंटी बाई हंड्रेड हो जाएगा आपका, निकाल लो, डेथ रेट वही हो जाएगा, तो सेम हो जाएगा, जितना बॉर्न हुआ उतना ही क्या हुआ मरा। तो अगर इस तरीके से देखोगे तो यहां पर जो ग्रोथ रेट है वो जीरो हो जाएगा। इस दोनों में देखो ना, इस सवाल यहां भी क्या हुआ था, एक ईयर में न्यू बॉर्न जो आया था वो ट्वेंटी हुआ था, ओरिजिनल पॉपुलेशन हंड्रेड था। डेथ रेट में भी क्या था, ओरिजिनल पॉपुलेशन हंड्रेड था, बीस मरा, तो बीस आया बीस गया डेथ। तो नेट रिजल्ट जो Population Growth देखोगे तो क्या हो जाएगा, जीरो हो गया, हंड्रेड का हंड्रेड पॉपुलेशन ही रह गया, तो ग्रोथ रेट यहां क्या हो गया, जीरो हो गया आपका।
अब देखो ये सेक्स रेशियो देखो, ये क्या होता है, percentage of male and female in a population. ये पॉपुलेशन में ही निकलेगा, कोई एक पॉपुलेशन है तो कितना मेल है कितना फीमेल है, उसका परसेंटेज रेशियो क्या है, तो ये सिर्फ पॉपुलेशन में होगा, ठीक है। उसके बाद आता है देखो एज पिरामिड। ये देखो ये कहता है shape of the pyramids reflect the growth status of the population. Actually क्या होता है, कोई भी पॉपुलेशन है तो उसको ग्रोथ के स्टेट पे अगर देखो तो तीन कैटेगरी बांटा है, प्री रिप्रोडक्टिव फेज माने रिप्रोडक्शन चाइल्डहुड, उसके बाद रिप्रोडक्टिव फेज और पोस्ट रिप्रोडक्टिव फेज। तो इसको जब ग्राफ रिप्रेजेंट किया माने वो according to the age distribution, तो क्या बना वो एज पैरामीटर। तो अब इसमें देखो बहुत लड़का कंफ्यूज रहता है बेटा, जिसे हम एक देखो यहां पर ये पैरामीटर बना हुआ है, तो ये सबसे नीचे जो देख रहे हो ये देखो ये क्या है, प्री रिप्रोडक्टिव फेज है, तो ये एक ही है चक्र। लेकिन अब मान लो इस प्री रिप्रोडक्टिव फेज में तो सब होगा ना, सेवन ईयर का भी बच्चा होगा, फाइव ईयर का बच्चा होगा, वन ईयर का भी बच्चा होगा, एटीन ईयर का भी बच्चा होगा, ट्वेंटी ईयर का भी बच्चा होगा, ट्वेंटी वन ईयर का भी बच्चा होगा। तो अब इसी में से क्या होगा, वो बच्चा जाएगा रिप्रोडक्टिव फेज में, तो इसमें से सिर्फ वही जाएगा, they have the ability to produce the child. तो उसका देखो सांचा एक ही बन रहा है, ध्यान से देखना। या अब थोड़ा सा एज के अनुसार देखो ये बढ़ेगा। मान लो सपोज करो हम एक एग्जाम्पल बोलते हैं, ये ट्वेंटी है, मिनिमम ट्वेंटी हम लेके चल रहे हैं, यहां से ट्वेंटी टू के बाद ही वो उसका मैरिज हुआ और they produce the child. Ability तो तुम्हारा ग्यारह बारह बरस में आ जाता है, ठीक है। तो अब इसमें तो कुछ तीस बरस का होगा, चालीस बरस का भी होगा, तो इसमें से कुछ इसमें चला आया। अब उसके बाद देखो पोस्ट रिपोर्ट माने अब रिप्रोडक्शन बंद, तो ये जो तीन खाना देख रहे हो ध्यान से देखना, ये पोस्ट रिप्रोडक्टिव है, इसमें एज डिस्ट्रीब्यूशन है तुम्हारा। हो सकता है यहां पर 45 ईयर का हो, 46 ईयर का हो, यहां 50, 55, 60, यहां 60, 60, 70, 80 ईयर, सबसे ऊपर जो ओल्ड हो गया वो हो गया। तो कंफ्यूज मत होना, हमेशा याद रखना प्री रिप्रोडक्टिव फेज क्या होगा, एक ही होगा। अब गवर्नमेंट के अनुसार चलोगे तो मेल में क्या है, 21 ईयर मैरिज डे है, उसी को ना बच्चा पैदा करोगे। समझ रहे हो मेरी बात? बोलो, किसी को कोई दिक्कत है? आगे बढ़े।
जनरली देखोगे इसमें क्या होता है, एक साइड मेल होता है, एक साइड फीमेल। ये जो इस तरीके से देख रहे हो लकीर, क्या होगा, इधर मेल हो जाएगा और इधर फीमेल हो जाएगा। तो ये भी कभी-कभी क्वेश्चन पूछ देता है, देख लो क्या है, male shown to left side और फीमेल राइट साइड। अब देखो वही उस ग्राफ जो दिखाया है तुम्हारा, तो एक्चुअली क्या होता है, पूरे कंट्री का बनाया गया, तो देखो तीन आपका ग्राफ बनता है। पहला है एक्सपेंडिंग, ध्यान से देखना बेटा, ये क्या है, ये जो इतना लंबा देख रहे हो ये प्री रिप्रोडक्टिव फेज है, ये दोनों आपका रिप्रोडक्टिव फेज है, और ये क्या है, पोस्ट रिप्रोडक्टिव फेज है। तो ध्यान से देखना यहां पर, ये जो प्री रिप्रोडक्टिव फेज है वो क्या है, more more than reproductive phase है। देखो ना, प्री रिप्रोडक्टिव बहुत लंबा है और रिप्रोडक्टिव देखो उसके कंपैरिजन में छोटा है। तो इस टाइप का जो ग्राफ बनता है तो उसको कहा जाता है एक्सपेंडिंग। और ये जनरली वहां पे होता है जहां पे क्या बोलता है, हेल्थ कॉन्शियस नहीं होता है, इलिटरेसी होता है, they produce more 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 child. तो ये जनरली जैसे पुअर कंट्री हो गया या डेवलपिंग कंट्री में इस टाइप का एक्सपेंड, जैसे आपका इंडिया नो डाउट अब तो कंट्रोल हो रहा है, लेकिन इंडिया को बोल सकते हो कि ये एक्सपेंडिंग पॉपुलेशन है, ठीक है। तो यहीं पर देखो क्या कहता है, प्री रिप्रोडक्टिव, देखो ये रिप्रोडक्टिव फेज, यहां पर रिप्रोडक्टिव फेज समझना, मोर देन रिप्रोडक्टिव फेज कहां होगा, पुअर और डेवलपिंग कंट्री। इसका शेप जो बनता है वो पैरामिड का शेप बन जाता है, देखो इस तरीके से, ठीक है। दूसरा देखो स्टेबल आता है, हमेशा स्टेबल में क्या होगा तुम्हारा, ये प्री रिप्रोडक्टिव फेज और रिप्रोडक्टिव फेज बराबर होगा, ये देख लो। तो इस टाइप का जो पैरामिड बनता है तो उसको कहा जाता है स्टेबल। तो ये हमेशा याद रखना, pre reproductive phase must be equal to the reproductive phase. तो ये इस टाइप का सीन कहां आता है, डेवलप कंट्री में, और ये बेल शेप्ड बनता है, ये इस तरीके से। दूसरा देखो डिक्लाइन, जहां पर पॉपुलेशन घटते जा रहा है, तो ध्यान से देखना यहां पर क्या होता है, प्री रिप्रोडक्टिव फेज जो होता है वो लेस देन क्या होता है रिप्रोडक्टिव फेज से। देख लो ये रिप्रोडक्टिव फेज है, लेस देन है, तो ये खास करके कहां होता है, जो हाईली डेवलप्ड कंट्री होता है, जैसे जापान में देखोगे, क्योंकि वहां पर लिविंग स्टैंडर्ड बहुत हाई हो गया है, तो वहां देखोगे मैरिज नहीं करता है, लिविंग रिलेशन में रहता है। क्योंकि हम लोग के ह्यूमन पॉपुलेशन में क्या होता है, कैरिंग कैपेसिटी, तो आपका लाइफ स्टाइल ही चेंज कर गया, अपने ही नहीं आप मेंटेन कर पाते हो, तो आने वाले कल को कहां से मेंटेन करोगे। तो वहां देख लो प्री रिप्रोडक्टिव फेज क्या हो रहा है, घटते जा रहा है, डिक्लाइन हो रहा है। क्या होगा वहां, पॉपुलेशन घटते चला जाएगा। क्लियर है? बोलो कोई दिक्कत इसमें? अब आ जाओ population density में, या population density को पॉपुलेशन साइज भी लोग बोलता है। क्या होता है यहां पर कहा जाता है कि number of the individual present in a particular area. अब मान लो number of the individual present in a particular area बोलते हो, तो एक टाइम बीइंग के लिए हो सकता है उसके बाद या तो पॉपुलेशन वहां पर क्या होगा, साइज घट भी सकता है, बढ़ भी सकता है, तो एक टाइम बीइंग के लिए कहता है। तो जनरली यहां पर जो पॉपुलेशन साइज का मतलब होता है नंबर या बायोमास। बहुत जगह क्या होता है, आप नंबर नहीं, काउंटिंग नहीं कर सकते हो, तो वहां पर बायोमास निकाला जाता है। जिसे हम एक एग्जाम्पल देते हैं कि सपोज करो एक बहुत विशाल पेड़ है उस पर्टिकुलर एरिया में, और उस विशाल पेड़ के नीचे में सिंगल है, और उस विशाल पेड़ के नीचे सपोज करो वो स्मॉल प्लांट्स है, मोर और लेस टू और थ्री हंड्रेड है। तो ऐसे कहोगे तब तो ग्रास का पॉपुलेशन साइज बड़ा हो गया। नो, वो उसका एरिया देखो ना कितना कवर किया है वो। तो वहां पे क्या होता है, बायोमास, उस ग्रास के कंपैरिजन में उस ट्री का बायोमास क्या है, ज्यादा है, तो वहां पर बायोमास काउंट किया जाता है। मान लो पॉन्ड में जाते हो या ओशियन में जाते हो तो फिश को तो काउंटिंग नहीं कर सकते हो ना कि ओशियन में कितना फिश है या पॉन्ड में कितना फिश है। तो मान लो आप जाल फेंकते हो एक पर्टिकुलर उस पॉन्ड के एरिया में, ओशियन में, तो वहां पर उस जाल में कितना फिश कैच होता है, तो उसके आधार पे एक माने में बोलते हो कि हाँ इस ओशियन में इतना फिश होगा या उस पॉन्ड में इतना फिश होगा। आया मेरी बात समझ में? तो यहां पर क्या होता है, या तो नंबर काउंट किया जाता है या बायोमास पर यूनिट एरिया। अब यहां पर देखो क्या कहता है कि सपोज करो कोई एरिया है, ये एरिया है, मान लो ये पॉपुलेशन एन पॉपुलेशन ओरिजिनल है। अब कहता है कि after T time, T time मान लो इसका पॉपुलेशन का साइज देखो ये बढ़ गया, तो पॉपुलेशन कितना बढ़ा, तो ये देखो ये N T after T time तो क्या हो गया T plus one after T time. तो कोई भी पॉपुलेशन जो होता है तो पॉपुलेशन में देखोगे फोर कैरेक्टर होता है। पॉपुलेशन माने इंक्रीज करेगा कि डिक्रीज करेगा, वो डिपेंड करता है तुम्हारा बर्थ, डेथ यानी natality, mortality, I migration, emigration. ध्यान से देखना यहां पर, ये देखो नेटेलिटी, ये ये पॉपुलेशन साइज को बढ़ाएगा तो इसलिए इसको क्या बोलोगे, प्लस। ये देखो मोर्टेलिटी, डेथ, ये घटाएगा पॉपुलेशन को, माइनस। आई मिग्रेशन देखो, ई मिग्रेशन देख लो, ये बाहर से आवेगा इसमें पॉपुलेशन और यहां से माइग्रेट करेगा तो ये माइनस हो जाएगा तुम्हारा। तो ध्यान से देखोगे ये नेटेलिटी अब प्लस आई इसलिए बोल रहे हैं कि कंफ्यूज मत होना, ई मिग्रेशन और आई मिग्रेशन। आई का मतलब होता है इन करना, ई का मतलब एग्जिट, ई मिग्रेशन भाग गया। तो ये दोनों क्या करेगा, पॉपुलेशन साइज को बढ़ाएगा, और ये दोनों ई मिग्रेशन और मोर्टेलिटी क्या करेगा, पॉपुलेशन साइज को घटाएगा। जनरली क्या होता है, कहीं पे कोई अगर पॉपुलेशन पहले से ही वहां है तो जो नेचुरल जो बोलते हो स्टेबल में, तो मेनली काउंट तुम्हारा नेटिलिटी और मोर्टेलिटी का किया जाता है। ये दोनों जो देख रहे हो, ये दोनों का काउंट कहां होता है, जहां पर न्यू कॉलोनी बनता है, तब ना बाहर से आता है, कुछ वहां से निकल के भी जाता है, तो वहां पे काउंट किया जाता है। तो देख लो यहां पर क्या होता है, देख लो ये जो एन जो बोल रहे हैं तुम्हारा ओरिजिनल पॉपुलेशन है, एट टी वन माने आफ्टर टी टाइम के बाद जो है क्या होता है, उसमें ऐड क्या होगा देख लो, natality plus I migration minus क्या होगा तुम्हारा मोर्टेलिटी और ई माइग्रेशन, प्लस ई माइग्रेशन। तो इसको ऐसे भी आप लिख सकते हो, देख लो ये देखो नेटिलिटी को जनरली तुम्हारा बी से प्लस आई माइनस देख लो इसको मोर्टेलिटी को जनरली डेथ डी से लिखता है, कैपिटल डी मोर्टेलिटी होता है। अब प्लस ई देख लो, यही हो गया। तो वही चीज दिया है, देखो ये एन टी प्लस देखो B plus I minus D plus E, ये बी क्या हो गया तुम्हारा नेटिलिटी यानी बर्थ, टोटल बर्थ। आई क्या हो गया, आई मिग्रेशन माने बाहर से इन किया, माइनस डी क्या हो गया टोटल डेथ प्लस ई माने निकला उस पॉपुलेशन से निकल के दूसरे जगह चला गया, ई माइग्रेशन। अब देखो क्या कहता है, under normal condition birth and death are most important factors. माने नॉर्मल कंडीशन में कोई भी स्टेटिक अगर पॉपुलेशन है तो वहां पे जो पॉपुलेशन साइज इंक्रीज करेगा या डिक्रीज करेगा, they totally only depends upon the natality and mortality. जो ऑलरेडी स्टेबल है भैया तो क्यों बाहर से आवेगा, क्यों वहां से निकलेगा, तो उसका पॉपुलेशन साइज इंक्रीज करेगा कि डिक्रीज करेगा वो डिपेंड किस पे होगा, नेटिलिटी और मोर्टेलिटी पर होगा। ये देखो यहां पर आर छूटा हुआ है, धन्यवाद आपको दिखाने के लिए बेटा, मोर्टेलिटी होगा, ठीक है। ये ई माइग्रेशन और आई माइग्रेशन कहां पे होता है, जहां पे कोई न्यू, जैसे अभी जाओगे नोएडा में, ग्रेटर नोएडा, न्यू नोएडा क्या हो रहा है, नया नया शहर बन रहा है, तो वहां जो पहले से लोकल किसान है वो जमीन बेचता है, बेच के वो दूसरे चले जाता है, नया नया लोग सब आ रहा है, तो वहां पर ये काउंट होता है ई माइग्रेशन और इमिग्रेशन, ठीक है। अब आ जाओ देख लो Population Growth पे, ये समझ में आया बेटा, ये फॉर्मूला समझ में आया, कोई दिक्कत है तो बोल लो। हाँ तो निकाल सकते हो ना, ये बर्थ, बर्थ रेट भी निकल जाएगा। अब देखो पॉपुलेशन, देखो क्या कहता है, the size of a population for any species is not a static parameter. समझ रहे हो, ये कोई फिक्स नहीं होता है। It keeps changing with the time depending on various factors including देखो food availability, predation pressure and adverse weather. देख लो फूड अवेलेबिलिटी माने रिसोर्सेज है कि नहीं है, सफिशिएंट रिसोर्सेज है कि नहीं, दुश्मन कोई एनिमी का प्रेशर कितना है, दूसरा क्लाइमेटिक कंडीशन। तो ये पॉपुलेशन साइज को किसी भी पर्टिकुलर एरिया में क्या करता है, वो अफेक्ट करता है कि साइज बढ़ेगा कि साइज घटेगा।
आ जाओ आप Growth Models पे आ जाओ, थोड़ा यहीं से सवाल आता है बेटा, थोड़ा अच्छा से इसको समझना। समझ रहे हो मेरी बात? हैं, क्या बोल रहे हो, हंस रहे हो? हैं, क्यों हंस रहे हो रितिका? देखो दो Growth Models तुम्हारा दिया गया है, एक है देखो Exponential growth, नामे से पकड़ो एक्सपोनेंशियल, एकदम सपनों के दुनिया में जाओ। क्या कहता है, जहां पे किसी भी एरिया में अनलिमिटेड रिसोर्सेज है, कोई Predation प्रेशर नहीं है, वेदर कंडीशन भी मोर और लेस स्टैटिक है, सेम है, ज्यादा वेरिएशन नहीं हो रहा है, तो उस सिचुएशन में उस पर्टिकुलर एरिया में जो ग्रोथ होता है वो स्विंग भागता है, एकदम सीधे भागता है, एक्सपोनेंशियल भाग रहा है एकदम, क्योंकि उसका जो कैरी, क्योंकि क्या होता है तुम्हारा, किसी भी एरिया में जाओगे या कोई जंगल है या कोई भी एरिया है, तो हर एरिया का आप देखोगे उसका अपना एक कैरिंग कैपेसिटी होता है। कैरिंग कैपेसिटी का मतलब कि रिसोर्सेज, कि वो, वो पर्टिकुलर एरिया उतने को सपोर्ट कर सकता है, उससे ऊपर नहीं जा सकता है। यहां पर क्या कर रहा है, अनलिमिटेड रिसोर्सेज, यानी कैरिंग कैपेसिटी बहुत ऊपर है, तब तो क्या होगा, पॉपुलेशन साइज, रिप्रोडक्शन क्या होगा, खूब ज्यादा होगा, यानी बर्थ रेट ज्यादा होगा, तो पॉपुलेशन क्या होगा, भागेगा। अगर इसको ग्राफ से देखोगे बेटा, ये देखो, ये एन पॉपुलेशन है, ये टी टाइम है, तो देखो कैसे भागेगा, ये ऐसे भागेगा। तो ये क्या है, देख लो एकदम भाग रहा है पॉपुलेशन, तो ये जे शेप्ड बनता है। तो इस टाइप का जो ग्रोथ होता है तुम्हारा, उसको क्या बोलते हो, Exponential growth. तो देखो यहां पर क्या कहता है, ड्रीम लाइफ, सपनों की दुनिया, देख लो, when resources in the habitat are unlimited, no predation, no competition. देखो grow in an exponential और geometric fashion, the increase और decrease in n during the unit time period. देखो क्या होता है, कितना इंक्रीज करेगा डिक्रीज करेगा तो पीरियड, तो ये डीएन बाई dt क्या हो गया, ये रेट ऑफ Exponential growth हो गया।
तो यहां पर देखो क्या कहता है, ये D N by D two is equal to क्या हो जाता है, देख लो, ये बी माइनस डी, ये बी क्या है तुम्हारा टोटल बर्थ, और डी क्या है टोटल डेथ। तो अगर इसका बर्थ रेट हम निकाले तो देख लो, let the birth rate small B, तो आप पढ़े हो कि birth rate is equal to क्या होता है, नेटलिटी बटा पॉपुलेशन। तो यानी ये बी जो हो गया तुम्हारा, ये टोटल बर्थ बाय पॉपुलेशन जो भी है ओरिजिनल एन। अब इसको इधर लाओ, ये क्रॉस मल्टीप्लाई करो ना, तो देखो क्या हो जाएगा, ये बी is equal to हो जाएगा एन बी, देख लो। उसी तरीके से डेथ रेट में, अब देखो ये डी जो होता है टोटल डेथ है, तो डेथ रेट क्या होगा, तो इसमें भी क्या होगा, ये D is equal to mortality बटा ओरिजिनल पॉपुलेशन, यानी ये सब, ये capital D by original population. तो ये देखो ये डी is equal to क्या हो जाएगा, एन डी। ध्यान से देखो यहां पर, अब ये दोनों चीज यहां पर डाल दो, ये बी क्या आया एन बी, और ये डी क्या आया एन डी। तो अब ये डालोगे, देखो यहां डाला गया और करके, तो ये एन तो कॉमन हो गया, तो एन तो देखो बी माइनस डी हो गया तुम्हारा। ये जो बी माइनस डी देखते हो इसी को कहा जाता है रेट ऑफ नेचुरल इंक्रीज और डिक्रीज। इसको क्या कहा जाता है, intrinsic rate of natural increase. Actually इसको आगे पढ़ोगे, इसका एक नाम और दिया हो गया रिप्रोडक्टिव फिटनेस। दूसरा इसको ये भी कहा जाता है ये डार्विन्स फिटनेस। डार्विन भी इसी पे ज्यादा स्ट्रेस डाला था कि जितना ज्यादा रिप्रोडक्टिव फिटनेस होगा उस स्पेसीज का पॉपुलेशन साइज उतना ज्यादा बढ़ेगा। तो देख लो, तो फार्मूला तुम्हारा जो निकल के आया तो क्या हो गया, ये डीएनटी देख लो बाय आर एन, ये देखो यहां पर, और आर समझिए गए क्या है। अब देखो इसका एक इंटीग्रल फॉर्म आता है तुम्हारा, ये N T is equal to N zero E power R T, ये अपना भैया याद कर लेना, ठीक है। तो ये तुम्हारा Exponential growth हो गया, कोई कंफ्यूजन है तो बता देना। अब देखो Logistic growth में क्या होता है, ये एक्चुअली रियल लाइफ है तुम्हारा, ये हकीकत है। और ये कौन दिया था, देखो ये वर्हॉल्ट पर्ल साइंटिस्ट था, वो ये दिया था Logistic growth. इसको सिग्मोइड ग्रोथ भी कहा जाता है। देखो क्या कहता है, population growing in a habitat with limited resources. आप ध्यान से देखो, अब यहां पर क्या कह रहा है कि कोई किसी भी एरिया में रिसोर्सेज क्या होता है, लिमिटेड होता है, कुछ न कुछ वेदर एडवर्स कंडीशन होता है, Predation प्रेशर भी रहता है, तो वहां पे जो ग्रोथ मॉडल जो बनता है वो लॉजिस्टिक होता है, यानी उसका कैरिंग कैपेसिटी क्या होता है, एक हाइट पे होता है, और हर इकोसिस्टम का, चाहे वो स्मॉलर हो बिगर है, उसका कैरिंग कैपेसिटी लिमिट होता है। मैंने कहने का मतलब कि उस पर्टिकुलर एरिया में कितने पॉपुलेशन को सपोर्ट करेगा। अब यहां पर पॉपुलेशन भी अलग-अलग होता है तुम्हारा। अब एलिफेंट देखो, साइज ऑफ ऑर्गेनिज्म ज्यादा होता है तो कम को सपोर्ट करेगा। अब रैट है तो उसका साइज कम होता है तो उसका नंबर ऑफ इंडिविजुअल क्या होगा, ज्यादा को सपोर्ट करेगा। दूसरा, आपका वो इकोसिस्टम कितना बड़ा है। तीसरा, उस पॉपुलेशन में जो इंडिविजुअल है उसका लाइफ स्पेन कितना है। मेरी बात समझ रहे हो? Life span also decide whether in that particular area whatever the carrying capacity. ठीक है। अब देखो यहां पर जो आता है तुम्हारा ये, ये डीएन बाई डीटी जो होता है, ये, ये देखो ये आर एन, अब यहां पर आ जाता है ये के माइनस एन बाई के, ये देख लो। अब यहां पर ये कैरिंग कैपेसिटी डिसाइड करता है, तो ये फार्मूला याद रखना, देख लो ये where K is carrying capacity यानी maximum number of the individuals of the species that is that a habitat can support. अब यहां पर ध्यान से थोड़ा सा देखो हम क्या दिखा रहे हैं। सपोज करो, देख लो क्या इसका, देखो मान लो ये इसका कैरिंग कैपेसिटी है के, ये एन पॉपुलेशन है, ये टी टाइम, देखो यहां पर देखो, सपोज करो ये इसका के है, ये टी है, ये एन है। अब देखो यहां से ये शुरू किया, ध्यान से देखो, और यहां पे आके देखो स्टेगनेंट हो गया एकदम। अब यहां पर देखो, अगर सपोज करो इस पॉइंट पे अगर निकालोगे कि ग्रोथ रेट क्या होगा यहां पर, तो, तो एक्सपोनेंशियल हो जाएगा ना। देखो ना यहां पर क्या है, कैरिंग कैपेसिटी बहुत ऊंचा है, तो क्या होगा, ग्रोथ ज्यादा हो जाएगा। लेकिन जैसे ही यहां पर आओगे तो ये के जो है is equal to क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा। तो जब के is equal to N हो जाएगा तुम्हारा, तब क्या हो जाएगा, ग्रोथ रेट जीरो हो जाएगा, फिक्स हो जाएगा ना तुम्हारा। उसके बाद तो ग्रोथ हो ही नहीं रहा है। तो, तो वही कहता है देखो, if K is equal to N then R is equal to zero, तो ग्रोथ रेट क्या हो जाएगा आपका, जीरो हो जाएगा। आया समझ में आया? जल्दी बोलो।
ये देखो, ये कभी-कभी इस ग्राफ पर भी क्वेश्चन पूछ देता है, देख लो ये है आपका एक्सपोनेंशियल, देख लो ये जेड शेप बनता है, ये देखो इसका ये है फार्मूला और ये है आपका, देख लो ये सिग्मोइड या एस शेप्ड भी बोलते हो, ग्राफ जो बनता है वो एस शेप्ड, वहां जे शेप्ड हो गया लॉजिस्टिक में, या सिग्मोइड भी इसको बोला जाता है। क्या नहीं समझे? अरे भैया मान लो ये ग्रोथ करते करते ये के है, यही ना कैपेसिटी है, तो यहां पे अगर निकालोगे तो क्या हो जाएगा, ये के is equal to क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा ना। तब उस फार्मूला में यहां पुट करोगे तो के is equal to cut के जीरो हो जाएगा ना, तो आर का वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो, तो आपका ग्रोथ रेट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब देखो यहाँ पॉपुलेशन ग्रोथ कर्व में क्या दिखा, देखो when responses are not limit, limiting then growth plot is exponential, जो ऊपर वाला है। दूसरा देखो when responses are limiting the growth plot is logistic, K is the carrying capacity. देखो अब यही वो जो हमने जो क्या बोल रहे हैं, हंसी भी आ रहा, देखो क्या कहता है, K is carrying capacity depend on, देखो हर ऑर्गेनिज्म का अलग अलग, हर पॉपुलेशन का कैरिंग कैपेसिटी क्या होगा, अलग अलग होगा। तो देखो डिपेंड किस पर करता है, size of organism, size of ecosystem and life span. जैसे आप कोई भी जंगल में जाते हो तो जितना पॉपुले-, पॉपुलेशन एलिफेंट का होगा तो वो कोई जरूरी है कि उतने ही पॉपुलेशन जो है डियर का भी होना चाहिए, उतने ही पॉपुलेशन कैट का भी होना चाहिए, उतना ही पॉपुलेशन रैट का भी होना चाहिए। सबका कैरिंग कैपेसिटी अलग अलग है ना। अब एलिफेंट का साइज है तो उसका क्या होगा, उसको तो ज्यादा चाहिए ना रिसोर्सेज, तो उसी हिसाब से उसका क्या होगा, पॉपुलेशन साइज होगा। अब देखो Life History Variation में आ जाओ। ये देखो क्या होता है, कोई भी स्पीसीज जो है उसको इवॉल्व होने में मिलियंस ऑफ ईयर लगता है, और इवॉल्व होने के बाद उसकी जो टेंडेंसी होता है वो मैक्सिमाइज रिप्रोडक्टिव फिटनेस, यानी आर का वैल्यू बढ़ाना चाहता है रिप्रोडक्टिव। तो क्या होता है, हर स्पीसीज का या पॉपुलेशन का अपना स्ट्रेटजी होता है।
कि वो आर सेलेक्टेड होगा या के सेलेक्टेड होगा। तो ये हर पॉपुलेशन का अलग-अलग होता है, वो डिपेंड करता है कि किसी भी पॉपुलेशन का कैरिंग कैपेसिटी या इन, माने उसको ऐसे बोलो कि वो कितना इन्वेस्ट करता है एनर्जी को। जिसे अगर हम लोग मैमल्स के केस में आ जाओ, ह्यूमन बीइंग में, तो एक बच्चा को पालने कम से कम आप 20 वर्ष तक पालते हो, तो उतना पैसा होना चाहिए ना इनमें। लेकिन वहीं पे देखोगे फीस है, अंडा, बच्चा खत्म, कोई केयर नहीं है। तो जहां पे केयर नहीं है, पेरेंटल केयर, कुछ में देखोगे कम है, कुछ में बहुत ज्यादा पेरेंटल केयर होता है। तो जितना ज्यादा पेरेंटल केयर होगा तो वहां पे क्या होगा, नंबर ऑफ इंडिविजुअल आपका कम हो जाएगा, भले वो बर्थ उसका रेगुलर हो, ठीक है। तो ये लिविंग थिंग्स होता है, डिफरेंट स्पेसीज जो है क्या होता है, वो, वो इवोल्यूशन से ही आया है, वो अलग-अलग स्ट्रेटजी अपनाता है। कुछ आर सेलेक्टेड होता है, कुछ के सेलेक्टेड होता है। के यानी कैरिंग कैपेसिटी, अपना कैरिंग कैपेसिटी के अनुसार ही वो क्या होता है, न्यू बेबी को बॉर्न करता है। ध्यान से देखो यहां पर क्या करता है, स्टेज देखो, टू प्रोड्यूस ऑफस्प्रिंग, ध्यान से देखना यहां पर, इसे क्वेश्चन आता है, to produce offspring once in a time. इसे एग्जाम्पल दिया हुआ है एनसीईआरटी में, बाम्बू, बांस जो बोलते हो, सैल्मन फिश। अब देखो ये अपने लाइफ साइकिल में एक ही बार रिप्रोडक्शन करता है, इसका मतलब ये नहीं कि एक बार में एक के होता है, उसमें नंबर ऑफ सीड्स होता है। अब जैसे एक फिश जो है एक बार में मोर और लेस 4 से 5 हजार जो है तुम्हारा एग ले करता है, तो टोटल 4 टू 5,000 थोड़ी सर्वाइव करेगा। मेरी बात समझ रहे हो? अब देखो, to produce offspring many times in their life cycle, जैसे ह्यूमन हो गया तुम्हारा, मैमल्स हो गया, बर्ड्स हो गया। अब देखो यहां पर क्या होता है, आर सेलेक्टेड स्पीसीज, देखो क्या state, produce large number of small sized offspring. देख लो क्या होता है, low care of offspring, small investment of the energy. लेकिन जहां पर देखो के सेलेक्टेड स्पीसीज होता है, देखो produce a small number of large size offspring. मेरी बात समझ रहे हो? तो जिसे तुम्हारा देखोगे फ्रॉग हो गया, फिश हो गया, ये सब स्मॉल साइज भी होता है और स्मॉल साइज ही ऑफ स्प्रिंग प्रोड्यूस करता है। लेकिन मैमल्स में आ जाओगे तो साइज भी बड़ा होता है और बच्चा भी क्या होता है, लार्ज साइज ही प्रोड्यूस होता है।
Extreme care of offspring and huge resources of energy in each offspring. क्या हो गया, माने यहां पर स्मॉल इन्वेस्टमेंट ऑफ एनर्जी, इसीलिए नंबर ऑफ चाइल्ड प्रोड्यूस होता है, यहां पर ज्यादा huge amount of the energy is required, इसलिए क्या होगा, नंबर लेस होगा। हाँ बोलो, क्या दिक्कत है, समझ में आ रहा है? बोलो किसी को। अब आ जाओ पॉपुलेशन इंटरेक्शन में बेटा। देखो क्या कहता है, there is no such habitat and such a situation in which a single species inhabited. हमने आपको शुरू में भी बोला है कि कोई भी स्पेसीज जो है वो अकेले एग्जिस्ट नहीं कर सकता है। क्यों नहीं एग्जिस्ट कर सकता है? उसको रिसोर्सेज चाहिए। सपोज करो एक एग्जाम्पल देते हैं, ये ह्यूमन पॉपुलेशन है। अब इसको खाने के लिए अनाज चाहिए ना, तो प्लांट से दोस्ती करेगा, प्लांट से इंटरैक्ट करेगा। अब इसका जब कल्चर करोगे तो हमको एनिमल की जरूरत पड़ेगा, आपको मिल्क चाहिए तो काउ। तो आप सिंगल एग्जिस्ट नहीं कर सकते हो, एटलीस्ट टू स्पेसीज तो चाहिए ही। ठीक, कहता है every species needs at least one more species on which it can feed. Minimum एक स्पेसीज तो चाहिए। अब देख लो, animals, plants and microbes do not and can not live in a isolation but interact in a various way to form a biological community. शुरू में मैं बताया था। अब देख लो यहां पर जो इंटरएक्शन होता है वो दो तरह का होता है, एक होता है इंटर स्पेसिफिक, एक होता है इंट्रा स्पेसिफिक। ध्यान से समझना, इंटर का मतलब होता है डिफरेंट स्पेसीज के बीच में, और इंट्रा का मतलब होता है विद इन द स्पेसीज। तो इंट्रा जो होता है वो खतरनाक होता है in comparison to the inter. जैसे सपोज करो रोड पे एक रोटी पड़ा हुआ है, मान लो इधर से डॉग भी आया, ऑक्स भी आया, काउ भी आया, गॉट भी आया, सब रोटी के तरफ आया। वहां पे मान लो सपोज करो जिसको ज्यादा भूख लगा होगा, तो मान लो कोई एक पर्टिकुलर एनिमल उस रोटी को पकड़ लिया, तो देखो वहां पे जो स्ट्रगल है बड़ा इजी में मैं विन किया, लेकिन उसी रोटी को जब वो लेके अपने परिवार के बीच में आवेगा तो, तो सबकी नीड हो जाएगी, तो स्ट्रगल वहां पे ज्यादा होगा। तो ये जो ये इंट्रा, सॉरी यहां भी इंटर, हाँ ये इंटर स्पेसिफिक है। क्या कहता है देखो, interaction of population of two different species. हम ये समझा रहे थे, ये इंटर स्पेसिफिक इंटरेक्शन जो होता है वो लेस हार्मफुल होता है in comparison to the intra, intra specific. ये क्या होगा, ये होगा तुम्हारा interaction with in same species, inter हो जाता है तुम्हारा डिफरेंट स्पेसीज के बीच में, टू डिफरेंट स्पेसीज के बीच में। अब यहां पर देखो इंटरैक्शन जो होता है दो स्पेसीज के बीच में, पर्पस क्या होता है, तो दो ही चीज हो सकता है, या तो दोनों बेनिफिटेड होगा या एक बेनिफिटेड होगा एक हार्म होगा। कभी-कभी इंटरैक्शन में दोनों हार्म होता है, कभी-कभी इंटरैक्शन में क्या होता है, एक हार्म होता है दूसरे को कोई फर्क नहीं होता है। कभी-कभी ये भी होता है एक को कुछ नहीं फर्क पड़ता है दूसरे को बेनिफिट मिलता है। तो इस तरीके से पूरे इंटरेक्शन को देखोगे छह कैटेगरी में बांटा है। ध्यान से देखना बेटा। अब देख लो, एक स्पेसिस ये है तुम्हारा, मान लो इसको ए है, ये बी है। ये माइनस का मतलब होता है हार्म, जीरो का मतलब होता है कोई फर्क, अनएफेक्टेड, प्लस का मतलब होता है बेनिफिटेड। कोई दिक्कत? अब देख लो यहां पर पहला है तुम्हारा Amensalism, देख लो नाम ठीक से पढ़ो, Amensalism इसको कहा जाता है। देखो यही है, थोड़ा सा उच्चारण देख लो। अब देखो क्या कहता है, the most powerful animal और large organism inhibit the growth of the other lower organism. इसमें क्या होता है, Amensalism में एक हार्म होता है, दूसरे पे कोई फर्क नहीं होता है। तो देखो क्या कहता है, जैसे कैट और रैट के बीच में देखो। दूसरा देखो क्या होता है, Mutualism, इसमें दोनों बेनिफिटेड होता है, interaction favourable to both and obligatory. यहां पे थोड़ा सा समझना, ये एक होता है ऑब्लिगेटरी और दूसरा होता है नॉन ऑब्लिगेटरी। ऑब्लिगेटरी का मतलब क्या होता है कि उस वो दोनों स्पेसिफिक होता है, एक ही साथ रहेगा।
इसको को एग्जिस्टेंस भी कहा जाता है। अगर एक इवॉल्व हुआ तो दूसरा भी इवॉल्व हुआ। और नॉन ऑब्लिगेटरी का मतलब क्या हुआ कि जब तक है ठीक है, नहीं तो तुम नहीं रहोगे तो ऐसा नहीं कि मैं मरूँगा नहीं, हम दूसरे जगह ले चले जाएँगे, ठीक है। जैसे सकर फिश ऑन शार्क देख लो, एग्जाम्पल दिया। ये सब Mutualism देखो, ये क्रोकोडाइल एंड बर्ड्स ध्यान से देखे होगे, कभी कभी देखे होगे वो डिस्कवरी चैनल पर दिखाता है, क्रोकोडाइल मुंह बाया रहता है और उसके अंदर वो बर्ड्स घुस के उसके तीत से देखोगे क्या होता है, वो क्रोकोडाइल जो मीट उट खाता है तो उसका मसल्स फंसा रहता है, निकालता रहता है। ये देखो Commensalism, इसमें देखो एक बेनिफिट होगा दूसरे पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। Population one the commensal benefit while two is the host not affected, sucker fish on shark. दूसरा देखो Competition, इसमें तो दोनों हार्म होता है, लड़ाई करो। Direct inhibition of each species by the other, जिसे birds compete with the squirrel for nuts and seeds. Parasitism देख लो, प्लस पैरासाइट होगा, माइनस होस्ट यानी हार्म। द पॉपुलेशन वन द देखो parasite generally smaller than to the host, generally parasite smaller होता है, जिसे देखो Ascaris and tapeworm in human digestive tract. दूसरा होता है तुम्हारा Predation, देख लो इसमें भी देखो क्या होगा, एक बेनिफिट होगा दूसरा हार्म होगा। Predation मतलब प्रीडेटर, एनिमी बोलते हो, जैसे लाइन और डियर, तो लाइन हो गया प्रीडेटर, डियर हो गया प्रे, तो लाइन डियर को खा जाता है तो डियर को हार्म होगा ना। तो यहां देखो क्या कहता है, वही एग्जाम्पल दिया है, लाइन प्रीडेटरी एंड डियर, कोई दिक्कत? तो ये थोड़ा सा ये जो है आपका सिंबल समझ लेना यहां पर। अब ध्यान से देखोगे इसमें देखो कौन कौन सा बेनिफिशियल है। सिर्फ अगर बेनिफि-, बेनिफिशियल की बात करें तो Mutualism, Commensalism और पारासिटिज्म और Predation. अगर हार्म की बात करते हो तो Amensalism, Competition, पारासिटिज्म और Predation. नॉट हार्म माने दो स्पेसीज के बीच में इंटरैक्ट होता है, इंटरैक्शन होता है, तो कोई माने उसमें एक स्पेसीज कोई हार्म नहीं होता है, Amensalism, और दूसरा होगा Commensalism. कभी कभी इस टाइप से भी क्वेश्चन दे देता है बेटा, समझ रहे हो मेरी बात? माने name the interaction in which beneficiary, तो बेनिफिशरी में देखोगे ना Mutualism है, Commensalism भी है, पारासिटिज्म भी है और Predation. ये Competition नहीं है बेनिफिशियरी, ठीक है।
अब आ जाओ देखो Predation में, अब एक एक करके जानो थोड़ा सा। इसमें मेनली एग्जाम्पल तुम्हारा पूछता है, इसमें इसलिए ज्यादा समय हम नहीं देंगे। ये देखो कॉन्ड्यूट्स का मतलब होता है फ्लो। ये जो कंड्यूट देखते हो इसका मतलब होता है flow, flow of energy transfer, यानी फूड चेन में पढ़े हो ना कि माने energy transfer from one trophic level to other trophic level. और अगर किसी भी इन्वायरमेंट अगर फूड चेन मेंटेन है तो वो इकोसिस्टम क्या होता है, स्टेबल होता है। तो आप कह सकते हो कि ये जो प्रीडेटर है they help in the flow of the energy, यानी कंड्यूट। अब देखो क्या कहता है, in a broad ecological context all carnivorous herbivorous etc are predator, about 25% insect are phytophagous. देख लो प्लांट को जनरली देखोगे प्लांट क्या होता है तुम्हारा प्रे का काम, सब उसको खाता है। हर्बीवोरस देखो, कार्निवोरस भी देखो, तो बेचारा वो प्लांट क्या करेगा, उससे बचने के लिए स्पाइन, थॉर्न मॉडिफिकेशन करता है, पॉइजन, कुछ केमिकल, ये निकोटीन, क्या होता है सब बचने के लिए, अवॉइड Predation. ये देखो, if a predator over exploits its prey then the prey might become extinct. क्या कहता है, हर प्रीडेटर का क्या होता है, एक अपना प्रे होता है। अगर ये प्रीडेटर ओवर एक्सप्लॉइट करेगा तो एक समय आवेगा ये प्रे क्या हो जाएगा, एक्सटिंक्ट हो जाएगा। क्या हुआ तुम्हारा, जंगल में देख लो लाइन की संख्या कम होते चला गया, क्यों, हिरण की संख्या कम हुआ, तो वो तो वहां पर देता है ओवर ग्रेजिंग के चलते। तो क्या होता है, कोई भी इकोसिस्टम में हर स्पेसीज एक दूसरे पे क्या है, डिपेंड है, हर एक दूसरा एक दूसरे का क्या करता है, पॉपुलेशन कंट्रोल करता है। तो ये प्रीडेटर भी क्या होता है, पॉपुलेशन डाइवर्सिटी मेंटेन करता है। अब क्या होगा, अगर वो प्रे ही खत्म हो जाएगा तो प्रेडेटर भी तो खत्म हो जाएगा ना। तो देख लो, result in the extinction of predator, therefore predator in nature are prudent. देख लो यहां पर एक वर्ड, एक आया कंड्यूट, दूसरा आया प्रूडेंट। मैंने कहने का मतलब ये प्रीडेटर जो होता है तो ये उस तरीके से ओवर एक्सप्लॉइट नहीं करता है, क्योंकि उसको मालूम है कि अगर आर अगर मैं बढ़ा देता हूं तो तो प्रे सब खत्म हो जाएगा, तो, तो मैं ही खत्म हो जाऊंगा। तो वो प्रे को भी जिंदा रखता है, तो उसी को कहा जाता है प्रोड्यूट। ये देखो importance of predators, predator control prey population. Example देखो, ये प्रिकली पेयर कैक्टस, नाम सुने होंगे आप प्रिकली पेयर कैक्टस। ये कैक्टस का एक वैरायटी होता है, इसका जो प्रीडेटर होता है वो मोथ होता है। क्या हुआ ऑस्ट्रेलिया में, आपके एनसीईआरटी में दिए हुआ है, ये एग्जोटिक ऑस्ट्रेलिया में नहीं पाया जाता था प्रिकली पेयर, तो वो ऑर्नामेंट्स के लिए, फ्लावरिंग के लिए वहां ले गया, तो वहां तो इसका प्रीडेटर था नहीं, तो एकदम आर बढ़ा लिया, इतना ना फैल गया वो प्रिकली पेयर क्या कि बहुत प्रॉब्लम वहां हो गया। तब उसको कंट्रोल करने के लिए फिर जहां से ले गया था प्रिकली पेयर, तो पता लगाया कि उसका प्रीडेटर कौन है, तो मोथ है, तो फिर वहां मोथ को इंट्रोड्यूस किया, तब जाके वो प्रिकली पेयर कंट्रोल हुआ। मेरी बात समझ रहे हो? तो ये प्रे और प्रीडेटर दोनों एक दूसरे के पॉपुलेशन को क्या करता है, मेंटेन करता है। ठीक है। दूसरा देखो, biological control, ability of the predator to regulate the prey population, maintain species diversity. जैसे देखो एग्जाम्पल है द स्टार फिश पिसोस्टर, देखो पिजोस्टर। आ जाओ Commensalism में आ जाओ। अब देखो इसमें एग्जाम्पल है, पढ़े हो Commensalism में क्या होता है तुम्हारा, जल्दी बोलो क्या होता है। एक बेनिफिट होता है, दूसरे पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। यहाँ Commensalism में क्या होगा, प्लस जीरो। अब जैसे देख लो ये ऑर्चिड है तुम्हारा, growing as epiphyte on mango branch, mango के ब्रांच पर ये ऑर्किड रहता है, मैंगो को कोई उससे बेनिफिट नहीं है, ना हार्म है, लेकिन ऑर्चिड को देखो सपोर्ट मिलता है। उसी तरीके से देखो ये ब्रैंकिल्स है तुम्हारा, growing on a back of the whale, तो व्हेल को कोई फायदा नहीं होता है, ये ब्रैंकिल्स को फायदा होता है तुम्हारा। उसी तरह देखो cattle egret and grazing cattle, देख लो ये इग्रेट क्या होता है, देखो for, for a close to where the cattle are grazing, as the cattle move the vegetation insect come out, otherwise it is difficult for the egret to find and catch the insect.
Sea anemone and clown fish है, देख लो, stinging tentacles of the sea anemone gives protection to fish from the predator. क्या होता है तुम्हारा एक क्लाउन फिश का साइज छोटा होता है और ये जो सी एनिमोन तो इसका ये देखो टेंटिकल है, ये स्टिंग होता है और यहां पर आके ये क्लो फिश क्या होता है छुप जाता है, जिसके चलते इसको प्रीडेटर से ये प्रोटेक्ट हो जाता है। आ जाओ Competition में, ये थोड़ा सा खतरनाक, देखो Competition में क्या होता है, दोनों माइनस माइनस, देख लो, देखो क्या करता है, it is a process in which fitness of one species, यानी यही देख लो ये R value is significantly lower in presence of the another species. क्या होता है Competition में, जो सुपीरियर होगा, मान लो दो पॉपुलेशन, सपोज करो ये एरिया है, यहां पे दो पॉपुलेशन है, क्या होगा यहां पर ध्यान से देखना, अब ये किसका पॉपुलेशन यहां पर बढ़ेगा, तो जो सुपीरियर, सपोज करो ये अगर सुपीरियर है तो इसको सप्रेस करेगा, तो ये क्या करेगा, आर का वैल्यू बढ़ाएगा, रिप्रोडक्टिव फिटनेस, तो धीरे धीरे ही क्या होगा, लिमिटेड हो जाएगा आपका। तो वही चीज यहां पर बताया, देख लो। अब ये inter specific competition is a potent force in organic evolution, देख लो, competition occur when closely related species compete for the same limited resources. अब देख लो यहां पर जनरली एक competition occur when the closely related species, ये डार्विन फिटनेस है तुम्हारा, डार्विन इसको सपोर्ट कर रहा था, लेकिन आगे पढ़ोगे कि कोई जरूरी नहीं है तुम्हारा। ये देखो unrelated species can also compete for the resources, जैसे फ्लेमिंगोज एंड फिश। ये फ्लेमिंगोज क्या होता है, एक टाइप ऑफ बर्ड्स होता है। अब एविडेंसेस फॉर Competition में देख लो आ जाता है ये एबेंगिडो टॉर्टोइज और competitive release, थोड़ा सा ही जानोगे एबेंडिगो टॉर्टोइज क्या है, पढ़े हो इवोल्यूशन में तुम्हारा।
ये देखो, competition occur only when resources are limited, ये माइथ है, झूठ है तुम्हारा। तुरंत क्या है, when feeding efficiency of one species is reduced in a presence of competing, competing species, तो उसी को कहा जाता है इन्फेरेंस Competition. ध्यान से समझो, वो जो अविंगो टॉर्टोइज जो है वो गैल्पिगो आइसलैंड है, वहां पे था। तो जब ये डार्विन वहां गया था तो वो गॉट को लेके गया। अब ध्यान से देखो वहां पर क्या कहता है कि आफ्टर टेन ईयर वो टॉर्टोइज यहां से एक्सटिंक्ट कर गया। हालांकि इस गॉट के चलते उस टॉर्टोइज के रिसोर्सेज पे कोई नहीं फर्क हुआ, लेकिन इस गॉट के प्रेजेंस में क्या हुआ, उसका फीडिंग डिस्टर्ब हो गया, जिसके चलते क्या हुआ, धीरे धीरे वो एक्सटिंक्ट कर गया। तो इस टाइप के Competition को कहा जाता है इन्फेरेंस Competition. ध्यान से देखना, घर में भी होता है, कभी-कभी देखोगे कि उसके प्रेजेंस में आप कुछ बोल नहीं पाते हो। मेरी बात समझ रहे हो? बहुत बच्चा जो है इतना ना डरता है घर में किसी आदमी से कि उसके सामने में वो खाना नहीं खा पाता है। तो सपोज करो वो हमेशा घर में अगर रहे तो उसका क्या होगा, अमाउंट ऑफ फूड धीरे धीरे कम होते चला जाएगा, एक समय आएगा। तो उस टाइप का जो Competition होता है तुम्हारा इन्फेरेंस Competition. ये देखो दूसरा आता है गॉज कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूजन प्रिंसिपल। देखो एक्सक्लूजन यानी एक्सटिंक्ट ही कर दिया। देखो क्या कहता है, if resources are limited then superior competing species eliminate the inferior species. और यही देखो गैलापागोस आइसलैंड था तुम्हारा, ये अभिंगम tortoise and goat for grass within ten years tortoise eliminated हो गया। लेकिन ये गॉज तो कहता है कि सुपीरियर के प्रेजेंस में, लेकिन अगर सपोज करो अगर सुपीरियर को एलिमिनेट कर देते हो तो इंफीरियर पर क्या पड़ेगा? तो उस सिचुएशन में अगर सुपीरियर को आप अगर एलिमिनेट करते हो, रिमूव करते हो उस इन्वायरमेंट से, तो इंफीरियर का क्या होगा, आर वैल्यू बढ़ेगा। इसी को कहा जाता है Competition release. कोनल देख लो क्या कहता है, देखो competition decrease R of each other. देखो a species whose distribution is limited to a small geographical area due to presence of superior competing species is found to expand its area. तो क्या होगा, धीरे धीरे इंफीरियर स्पीसीज क्या होगा, लिमिटेड हो जाएगा। अब कहता है कि if superior species removed इसी को कहा जाता है competition release, then inferior number increases. Example दिए हुआ है देखो, कैथामल्स एंड बैनानस। ये देखो को एग्जिस्टेंस। कभी कभी क्या होता है तुम्हारा, सपोज करो रिसोर्सेज लिमिटेड है, उसके बाद भी साथ रहता है, फीडिंग टाइम बदल देता है। जैसे एक एग्जाम्पल हम से बताते हैं, जैसे देखोगे आजकल माने बिग सिटी में क्या होता है, ट्रैफिक प्रॉब्लम बहुत ज्यादा होता है। तो क्या किया, ट्रैफिक जो कंट्रोल करता है उसने क्या किया कि नहीं, शहर में आठ बजे से लेके दस बजे रात तक बड़ी गाड़ी नहीं इन करेगा, वो रात के बाद इन करेगा। तब नेक्स्ट डे से क्या हुआ, ट्रैफिक जो है कम हो गया। अब देखो रास्ता वही है, क्या हुआ, चलने मैंने गाड़ी को बांट दिया कि नहीं तुम इतने बजे से इतने बजे चलोगे, तुम इतने बजे से इतने बजे चलोगे, तो रोड तो वही है ना, हो गया ट्रैफिक प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। तो यहां पर को एग्जिस्टेंस जो आता है तुम्हारा, देखो रिसोर्सेज पार्ट में, और इसका देख लो ये MacArthur जो था तुम्हारा, ये फाइव species of warblers, warblers ये बर्ड्स का ग्रुप था। तो ये जो बर्ड्स था वो क्या था, कुछ जो स्पेसीज था उसका टाइमिंग ऑफ फीडिंग क्या होता था, सपोज करो मॉर्निंग में, कुछ का तुम्हारा क्या था मिड, कुछ था तुम्हारा सपोज करो नाइट। तो यहां पर देख लो Competition भी नहीं हुआ और लिमिटेड रिसोर्स में भी रहना शुरू हो गया। तो यहां पर क्या हुआ, ना सुपीरियर ना इंफीरियर, सब सरवाइव कर रहा है। आया मेरी बात समझ में? जैसे बहुत सा देखोगे एनिमल क्या होता है, दिन में डरे नहीं निकलता है, जबकि वो रिसोर्सेज देख लो रात में निकलता है। तो ये क्या है तुम्हारा वो, वो जो रिसोर्सेज है उसका क्या किया है, पार्सनिंग कर लिया है। हाँ बेटा तुम दिन में खाना हम रात में खाएंगे। आया समझ में? आ जाओ पैरासिटिज्म में सब आदमी जा देखो क्या कहता है, many parasites are host specific, they can parasitize only a single host species, they tend to co-evolve. क्या होता है, पैरासाइट भी देखोगे दो तरह का होता है, एक होता है स्पेसिफिक, एक पर्टिकुलर होस्ट में ही होगा, तो यानी वो दोनों एक साथ ही पैदा होता है। होस्ट कहता है कि नहीं तुमको नहीं है, वो पैरासाइट कहता है तुमको तो हम डैमेज करबे करेंगे।
देखो, if the host evolves a special mechanism against the parasite, the parasite has to evolve mechanism to counteract them in order to be successful with the same host species. माने होस्ट जो है वो इवॉल्व होता है, वो स्पेशल मैकेनिज्म लेके आता है कि तुमको छोड़ेंगे नहीं रे पैरासाइट। तो पैरासाइट भी कहता है कि ठीक है, वो भी कुछ स्पेशल मैकेनिज्म लेता है कि नहीं तुमको तो हम तुम्ही को हार्म करेंगे। लाइफ साइकिल ऑफ पैरासाइट देखो आर ऑफन कॉम्प्लेक्स होता है तुम्हारा, जिसे ये human liver fluke depends on two intermediate host होता है, स्नेल और fish to complete the life cycle. जिसे तुम्हारा देखो मलेरियल पैरासाइट, तो एक ह्यूमन और एक मॉस्किटो होता है, needs mosquito to spread the to the other host. अब पैरासाइट में देखोगे इंडो पैरासाइट होता है, जिसे लिवर फ्लूक हो गया, टैपवर्म, एक्टो पैरासाइट यानी शरीर के बाहर, जिसे लाइस हो गया, टिक्स, कोस्टिया। ब्रॉड पैरासिटिज्म, ये कोयल जो देख रहे हो, ये देखो पैरासिटिज्म तो नहीं है बोलोगे, कोयल क्या होता है, अपना एग जो है ये क्रो के नेस्ट में डाल देता है। जब उस, उस एग से हैच करता है बच्चा तो वो एकदम क्रो के बच्चा के जैसा रहता है, तो ये क्रो नहीं आइडेंटिफाई कर पाता है कि कोयल का बच्चा है, और इस तरीके से वो क्रो उसको पालना शुरू, पेरेंटल केयर देता है। एक समय आता है जब थोड़ा साइज बढ़ता है तो, तो ऊपर उड़ जाता है, तब समझ में क्रो को आता है अरे मैं तो दूसरे को बच्चा को पाल रहा था। तो ये तुम्हारा उसी को ब्रॉड पैरासिटिज्म कहा जाता है। आ जाओ Mutualism में देखो एग्जाम, इसमें क्या था Mutualism में, दोनों प्लस प्लस है भैया, तो देख लो जिसे लाइकेंस होता है, represent an mutualistic relationship between a fungus and the photosynthesizing algae या साइनोबैक्टीरिया। ये दोनों देखो स्पेसिफिक होता है, मेरी बात समझ रहे हो, ये फंगस और अलगी का एसोसिएशन होता है, दोनों म्यूचुअली बेनिफिटेड होता है। फंगस क्या करेगा, हाइफा से मिनरल एब्जॉर्ब करके प्लांट को देगा, प्लांट क्या करेगा, ले तेरे को मैं भोजन पका के दे देता हूं। उसी तरीके से देखो ये mycorrhiza are association between the fungi and the root of the higher plants. ये माइकोराइजा समझ लो, mycorrhiza is not a single species, ये एसोसिएशन है फंगस और रूट ऑफ द प्लांट, ये दोनों मिलता है उसको माइकोराइजा कहा जाता है। फिर वही चीज है, ये फंगस कहता है कि बेटा मैं तुमको एब्जॉर्प्शन यानी फॉस्फोरस, नाइट्रोजन जो भी हम एब्जॉर्ब करके तुमको दो, तुम खाना पका के हमको शुगर दो, कार्बोहाइड्रेट दो, तो वही चीज हो रहा है। देख लो, the fungi help the plant in the absorption of nutrients from the soil while the plant in turn provides the fungi with energy yielding carbohydrates. Plant need the help of animals for pollinating their flowers and dispersing their seed. अब देखोगे प्लांट और एनिमल में जो रिलेशन होता है तुम्हारा पोलिनेटर का, तो प्लांट उसको नेक्टर प्रोवाइड करता है, जिसके चलते प्लांट को क्या फायदा होता है, उसका पोलन ग्रेन जो है ट्रांसफर हो जाता है, पोलिनेशन हो जाता है, उसका सीड जो है डिस्पर्स होता है। अब देख लो ये co evolution of the mutualistic exam, देखो ये fig tree and wasp female, देख लो अगर ये खत्म हो जाए तो ये भी खत्म हो जाएगा, ये दोनों एक दूसरे को हेल्प करता है। ये फिग ट्री को पोलिनेटर का वास्प फीमेल जो है क्या करता है, पोलिनेटर का काम करता है, ये अपना एग वहीं पर हैच कर देता है और वो, वो, वो एग वहीं से फिर हैच करके बच्चा। उसी तरीके देखो ये ऑर्चिड होता है, ऑफर्स इसको कहा जाता है। और बी देखो क्या होता है, ये जो ऑर्चिड जो होता है इसका जो फ्लावर, उसका जो पेटल देखो क्या करता है, one petal of its flower resembles to the female of the bee in size, colour and marking. अब यहां पर क्या होता है, उस ऑर्चिड फ्लावर का जो पेटल होता है तो उसका जो कलर या मार्क या साइज एकदम फीमेल बी के जैसा होता है। अब मेल भी मस्ती में जाता है तो समझता है फीमेल है, और वहां पर क्या होता है सूडो कॉपुलेशन। उससे क्या फायदा होता है कि इसका जो पोलन है वो पोलिनेशन हो जाता है। तो इसी को देखो ये का क्या जाता है, सेक्सुअल डिसीट कहा जाता है। ध्यान से देखो, the male bee is attracted to what it perceives as a female pseudocopulation. ये देखो Amensalism में when one species is harmed the other remain unaffected, यानी इसमें क्या होगा, माइनस और जीरो होगा। इतना तुमको इसमें पढ़ना था बेटा। अब आ जाओ एमसीक्यू पर, पीआईक्यू पर। क्या देखो पहला क्या कहता है, ये देखो, competition is most fierce between, क्या होता है, किसके बीच में होता है, two or more closely related species in the same environment. क्या हो जाएगा, अनरिलेटेड में तो होगा नहीं, देख लो, two or more closely related species different same environment में होगा ना, दूसरा चॉइस हो जाएगा। दूसरा देखो, the pattern of growth where the population increases rapidly and then stabilizes near the carrying capacity. देख लो क्या हो जाएगा, लॉजिस्टिक हो जाएगा तुम्हारा, बी हो जाएगा। मैक्सिमम ग्रोथ रेट ऑकर, तो सब आदमी जान रहे हो क्या होगा, एक्सपोनेंशियल, जो होता नहीं है। क्या बोल रहे हो, कोई दिक्कत है, जल्दी बोलो। ये देखो क्या कहता है, plant species having a wide range of genetical distribution evolve into a local popular ecotype. देखो ये रट लो, देखो द स्टेटमेंट देखो क्या कहता है, two closely related species competing for the same resources cannot coexist indefinitely and the competitively inferior will eventually be eliminated. कौन, किसका स्टेटमेंट था, गॉस, कॉम्पिटिटिव। ये देखो ये चॉइस हो जाएगा। ये देखो mutualism is what from the of interaction, क्या हो जाएगा, Mutualism में तो दोनों प्लस प्लस होता है ना बेटा, तो क्या हो जाएगा, ये पॉजिटिव इंटरेक्शन हो जाएगा। ध्यान से देखो, हाँ जी, इस पे बहुत क्वेश्चन इस सिंबल पे पूछ देता है। निगेटिव कौन होगा, Competition, दोनों निगेटिव निगेटिव है। आ जाओ सिक्स क्वेश्चन देखो, mycorrhiza exhibits what kind of interaction, क्या होगा, Mutualism हो जाएगा। अरे यार दोनों ना, दोनों बेनिफिटेड होता है ना। Where does direct rivalry between individuals arises when there is a interference, देख लो क्या होता है, one person limits the reproduction of the other. Tortoise की कहानी याद रखना, इंटरफेरेंस। ये देखो two different, sorry, where does direct rivalry between individuals arises, ये सेम क्वेश्चन है बेटा। ये देखो, if a population of 50 paramecia present in a pool increase to 150 after an hour, what would be the growth rate of the population? क्या हो जाएगा यार, देखो अब देखो पहले क्या था, ओरिजिनल पॉपुलेशन 50 था, एक आवर के बाद 150 यानी 100, क्या हो जाएगा 100। ये देखो Amensalism is an association between two species where क्या होता है इसमें एक हार्म होता है दूसरा अनअफेक्टेड होता है, ये हमेशा याद रखना। क्या होगा इसमें, एक माइनस होगा दूसरा जीरो हो जाएगा। ये देखो if positive sign is assigned to beneficial interaction, negative sign to deter-, detrimental and zero sign to neutral interaction, then the population interaction represent by plus minus. देख लो क्या होगा, पारासिटिज्म हो जाएगा आपका। नहीं, Commensalism में तो प्लस और जीरो होता है बेटा, हमेशा याद रखना। इसमें माइनस और जीरो होता है, Mutualism में तुम्हारा प्लस और प्लस होता है, कंफ्यूज मत होना। इस पारासिटिज्म में एक बेनिफिट होता है और दूसरा क्या होता है, माइनस होता है, तो वही तो दिया है तुम। आ जाओ लास्ट क्वेश्चन है, which of the following is correct for r selected species. जल्दी बोलो। ये देखो large number of progeny with large size तो होगा नहीं, large number of progeny with small size ये हो जाएगा, a small number of progeny with no, a small number of progeny with large size ये हो जाएगा वन। ये देखो Amensalism कैन बी रिप्रेजेंटेड, एकदम इजी है यार, क्या हो जाएगा जल्दी बोलो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा पहला स्पेसीज निगेटिव, एक हार्म होता है दूसरे पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो ये भैया आपको organism and population में पढ़ना था। बोलो और क्या दिक्कत है? हाँ जी जी, इसके बाद इकोसिस्टम बताएंगे आपको, ठीक है, बाय।